हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित कुमार और प्रो trading एकेडमी की Money Grow Educational Video Series में आप सभी को मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग जो स्टॉक के बारे में एनालिसिस करेंगे उसका नाम है Hindustan Petroleum. मेरा ही टेलीग्राम चैनल का एक सब्सक्राइबर है वैशाली जी, उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि स्टॉक का एनालिसिस करने के लिए और उसी के बेसिस पे मैं आज इस स्टॉक का एनालिसिस कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी मुझे कोई स्टॉक का एनालिसिस रिक्वेस्ट करना है तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे डिस्कशन बोर्ड पे आप अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए और देर ना करते हुए शुरू करते हैं Hindustan Petroleum share price analysis.
दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक बात है दोस्तों कि stock market जो है ये एक बहुत ही रिस्की बिजनेस है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात किए बिना कोई भी पैसा stock market में मत लगाइए, क्योंकि आप जो भी पैसा लगाएंगे उसका रिटर्न का कोई गारंटी stock market में नहीं होता है। तो stock market में पैसा लगाने से पहले आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या फाइनेंशियल प्लानर से एक बार कंसल्ट कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं Hindustan Petroleum मतलब HPCL का टेक्निकल चार्ट में और मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लिया है और इसी चार्ट के बेसिस पे आज हम लोग HPCL मतलब Hindustan Petroleum का शेयर प्राइस एनालिसिस करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ पे सभी लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ और एनालिसिस को ड्रॉ कर देता हूँ तो आपको ये चार्ट कुछ ऐसा दिख सकता है जो मैं अभी आपको पूरा का पूरा यहाँ पे समझाने का कोशिश करूंगा। दोस्तों, अगर आप ये चार्ट को अच्छे से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पे तैयार होने का कोशिश हो रहा है। अभी तक ये पैटर्न जो है ये पूरा हुआ नहीं है, क्योंकि हेड एंड शोल्डर का ये पहला वाला जो शोल्डर था ये जहां से बनना शुरू हुआ था वो लाइन अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ है ऊपर की तरफ। तो मैं ये नहीं कह सकता कि ये हेड एंड शोल्डर जो पैटर्न है ये कंप्लीट हो गया है, एक्चुअली ये इन प्रोसेस है। लेकिन अगर ये ठीक ठाक से चलेगा तो बहुत जल्दी ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो है ये कंप्लीट हो जाएगा। और दोस्तों, इसके साथ साथ अगर देखेंगे तो ये यहाँ पे एक आपको जो दिखेगा एक कप एंड हैंडल पैटर्न जैसा भी बन रहा है। तो दोस्तों, पहला चीज ये है कि यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनने का कोशिश हो रहा है और दूसरा यहाँ पे एक कप एंड हैंडल का पैटर्न भी बनने का कोशिश हो रहा है। तो दोस्तों, इन दोनों पैटर्न को देखते हुए हम लोग ये बोल सकते हैं कि आने वाला टाइम में Hindustan Petroleum में एक अच्छा खासा ऊपर का मूवमेंट हो सकता है, अगर ये सक्सेसफुली जो है इस कप एंड हैंडल पैटर्न को जो कंप्लीट कर दे और हेड एंड शोल्डर को कंप्लीट कर दे। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग ये सब को देखते हुए एक सेफ एंट्री यहाँ पे बनाने का कोशिश करेंगे और जिसके लिए मैं यहाँ पे जो एंट्री लेवल मैं यहाँ पे पकड़ रहा हूँ वो 240 का लेवल है। मैंने यहाँ पे लिख दिया एंट्री अबव, मतलब दोस्तों 240 लेवल के ऊपर कोई एक डेली कैंडल को क्लोज होना पड़ेगा। ऐसे ही टच होने से हम लोग एंट्री नहीं करेंगे।
और दोस्तों ये 240 का लेवल कहाँ से आया? ये हुआ, ये जो आपको एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनते हुए दिख रहा है, इसका जहां से स्टार्टिंग हुआ था, मतलब जो एस वन है, मतलब जो शोल्डर वन है, उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो है 240 का लाइन। तो दोस्तों अगर ये cup and handle pattern success होता है और ये हेड एंड शोल्डर सक्सेस होता है तो 240 रुपीज के ऊपर हम लोग अपना पोजीशन बनाने का कोशिश करेंगे। और उस टाइम पे दोस्तों हम लोग का जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 210 के नीचे रहेगा। मतलब दोस्तों अगर जो है हम लोग के एंट्री के बाद, मतलब 240 रुपीज होने के बाद अगर अनफॉर्चुनेटली प्राइस नीचे आता है तो 210 के नीचे प्राइस को क्लोज करना पड़ेगा और उसका भी लो ब्रेक होना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग का स्टॉप लॉस होगा। एक चीज याद रखिए दोस्तों, हम लोग यहाँ पे पोजिशनल ट्रेड कर रहे हैं तो कभी भी जो है एंट्री के टाइम, एसएल के टाइम प्राइस जो है टच करने से ही हम लोगों का एंट्री नहीं होगा, या प्राइस टच करने के टाइम में ही हम लोगों का एसएल नहीं होगा। प्राइस को जो है इस लाइन के ऊपर या नीचे क्लोज होना पड़ेगा, तभी जाके हम लोगों का एसएल होगा। और दोस्तों अगर ये ट्रेड अच्छा जाता है तो हम लोग टारगेट की तरफ जाएंगे और हम लोगों का जो टारगेट रहेगा वो रहेगा टू सेवेंटी फाइव रुपीज के आसपास। दोस्तों यहाँ पे कोई सेकंड टारगेट नहीं है, यहाँ पे एक ही टारगेट है टू सेवेंटी फाइव रुपीज, क्योंकि ये जो है एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो मैं यहाँ पे इतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकता हूँ कि ये जो है 275 को तोड़ ताड़ के निकल के चला जाएगा, ऐसा एक्सपेक्ट मैं नहीं कर सकता हूँ। और इसीलिए यहाँ पे एक ही टारगेट है जो है टू सेवेंटी फाइव रुपीज। तो दोस्तों जल्दी से एक बार रिकैप कर लेते हैं, हम लोग का एंट्री कहाँ बन रहा है, टू फोर्टी रुपीज के ऊपर। अगर एंट्री बन जाता है तब हम लोग का जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 210 के नीचे रहेगा, और अगर ट्रेड अच्छा जाता है तो हम लोगों का जो टारगेट रहेगा वो टू सेवेंटी फाइव रुपीज में रहेगा। और दोस्तों ये एक शॉर्ट टर्म ट्रेंड है, इसको हम लोग ज़्यादा दिन के लिए होल्ड नहीं करेंगे। अगर एक दो महीने के अंदर हम लोगों को ये ट्रेड में प्रॉफिट नहीं मिलता है या टारगेट हिट नहीं होता है तो हम लोग इस ट्रेड से निकल जाएंगे। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि इस चैनल में मैं जो भी वीडियो पोस्ट करता हूँ वो मेरा पर्सनल एनालिसिस है और मैं पूरा का पूरा एजुकेशनल पर्पस ही यहाँ पे पोस्ट करता हूँ। तो दोस्तों कभी भी ये सब लेवल के बेसिस पे आप आंख बंद करके ट्रेड ना करें, आप इसके ऊपर अपना भी एनालिसिस लगाएं, आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे भी बात करें और उसके बाद ही डिसीजन ले कि आपको ट्रेड करना है या नहीं करना है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को यूट्यूब में जरूर लाइक करें और फेसबुक, ट्विटर ये सब जगह पे शेयर करें। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों अगर आपको लाइव मार्केट में कोई गाइडेंस चाहिए या आपको स्टॉक एनालिसिस रिक्वेस्ट करना है तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एडुकेशनल वीडियो।